आज मैं आइस क्रीम की रेसिपी के साथ हाजर हूँ मैं आपको घर में बिलकुल बजार जैसी आइस क्रीम बनाना बताऊंगी इसके लिए जो चीजें चाहिए हमें ट्याड़ बनाना तोड़ विट कर लिया है यह निव्यक्ष ठीकी explain मैं आजड़ अिकन्यड़ के भी ओक इंव्यक्त निजड़र निजाए दिए रखा हना है तको तो अच्छा प्लेवर इसकों अची तरह से बीट कर लिया है अगर आपके पास बीटर है तो बहुत अच्छी बात है इससे बीट करएं नहीं तो मनें बहुत अच्छी तरह है ये हैंड बीटर से इसको बीटS कर लिया है इसके अन्दर हम condensed milk दालेंगे, चीनी की जुरुवत क्योंकि condensed milk में अच्छा मीठा होता है और हमारे पास चॉकलेट बिस्किट भी मीठे है इनको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसको हम ने अच्छी तरह मिक्स कर लिया अब हम इसमें हाफ टी स्पून जो है वो वनेला एसंस डालेंगे और यह ओयो बिस्किट का चूरा इसके अंदर यह डाल देंगे इसको मिक्स करेंगे वीवर यह देखें ठिक सा पेस्ट बन गया बहुत यमी सी आईस क्रीम हमारी तयार है मिंटों में बन जाती है अब हम इसको फ्रीज करेंगे कंटेनर में शिफ्ट कर देंगे एर टाइट हम के अंदर देखें हम नहीं डाल दिया है और इसको हम अच्छे तरह से टाइट करके बन कर देंगे और तकरीबन हमें कम से कम इसको आठ घंटे तक के लिए फ्रीज कर लेंगे ताकि इस पे एर ना जाए इससे हमारी आइस क्रीम जो है बहुत क्लाफी सी मज़ेदार बनेगी और उसके बाद फिर हम इसको ये देखें इसको अच्छी तरह से हमने कवर किया है और फिर उपर से हम इसको धखना धख देंगे ताकि इसमें एर ना जाए तो ये बिल्कुल स्मूथ हमारी बजार की तरह जल्टा है हमने जो है ओवर नाइट रखी वी थी एड़ी प्रीजर में अब हम चेक करेंगे हमारी आइस क्रीम जम चुकी है ये देखिए हमने देखें जबरदस सी आइस क्रीम हमारी तैयार है अब मैं ये दिशाउट करूँगी स्कोप से या किसी से भी आप इसको बहुत ही सॉफ्ट और मज़ेदार बजार जैसी आइस क्रीम तैयार है विवर ये देखें बिल्कुल बजार जैसी आइस क्रीम लग रही है अब हम अपने इसाब से इसको चॉकलेट सीरप से डेकुरेट कर लेंगे जुरूर ट्राइ कीजिएगा मेरी ये रेसिपी आपको जो भी फ्लेवर पसंद है उसमें आप बना सकते हैं प्लीज अगर आपको पसंद आई हो तो में कमेंट्स में लिखिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा लाइक कीजिएगा अल्लाह अफेज